हेलो दोस्तो आपका स्वागत है हमारे चैनल नौलेज वाल धिदी में वैसे तो दुनिया में कई ऐसे चीजे हैं जिस बर से रह से उठना भी बाकी है लेकिन उनमें से सबसे उपर है बेड मुडर ट्राइंगल जो की 300 सालों से रह से बना हुआ है इसे डेविस ट्राइंगल भी कहा जाता है बेड मुडर ट्राइंगल में समा चुके पानी के जहाज और हवाई जहाजों के बारे में पुष्ट तौट पर तो कोई आकड़ा नहीं है लेकिन ऐसा माना जाता है कि अब तक 2000 जलपोत और 75 वायू यान इस शैतानी ठीकाने में समा चुके हैं बेड मुडर ट्राइंगल को लेकर अब कई नई थियोडिस दुनिया के सामने आ चुकी है किसी ने यहाँ एलियंस की मौजूदगी का हिसास किया तो किसी ने भूदों का साया बताया अब बेड मुडर ट्राइंगल की रहस्यों से पर्तों को जुल्जाने का दावा किया गया है ब्रिटिश वेग्यानिकों का दावा है कि रॉंग वेप के कारण बेड मुडर ट्राइंगल में हास्यों होते हैं यह भयावा लेरे 100 फूर्ट तक हो सकती हैं जिसकी वज़े से इसकी चपेट में जो भी आता है वो नश्ट हो जाता है ब्रिटिश चैनल 5 की डॉक्यूमेंटरी दा बेड मुडर एंजिमा मतलब की बेड मुडर ट्राइंगल का रहस्य में ब्रिटेन के सौथ हम्टेन युनिवर्सिटी के बैग्यानिकों ने ये नहीं थियोरी दी है जहां तक डॉंग वेप की बात है तो 1997 में उन्हें पहली बाड सैटलाइट की मदद से देखा गया था चैनल 5 की डॉक्यूमेंटरी में एक घटना को उधारन बना कर भी दिखाया गया है इसमें USS Cyclops जहाज का मॉडल तयार किया गया 1918 में ये अमेरिकी युद्धोपोद बेड़मुडा ट्राइंगल छेतर में समा गया था इस घटना में 300 लोग मारे गये थे रिसर्च करने वालों ने इसी जहाज का एक मॉडल तयार किया जिसकी मदद से ये प्रिष्टी करने में मदद मिली कि आखिर हासे क्यूं होते है बेड़मुडा ट्राइंगल समुंदर के 4,40,000 मेल एडिया को कवर करता है यानि कि राजिस्थान, महाराष्ट्र और मध्य प्रिदेश की छेतरफल को मिला लिया जाए तो भी ये अकार्ड में बड़ा ही सावित होगा जब भी कोई विमान या जलबो ट्राइंगल के उपर या आसपास नजड़ाया वो वापस नहीं लोट सका यहां तक कि उसको मलबा तक नहीं मिला एक सो में से हजार लोगों की मौत बेड़ मुड़ा ट्राइंगल में हो चुकी है हर सल यहां औस तरन, चार एरक्राफ्ट और बीस पानी के जहाज लापता हो जाते हैं अमेरिका की खोच करने वाले कॉलंबस ने यहां आग का गोला देखा था बेड़ मुड़ा ट्राइंगल का पहला जिक्ड कॉलंबस के हवाले से ही मिलता है जिनों ने लिखा था ट्राइंगल के अंदर जहाज के एक कामपास ने काम करना बंद कर दिया था इसके बाद उन्होंने आस्मान में आग का गोला देखा था तो दोस्तो ये था बेड़ मुड़ा ट्राइंगल के बारे में कुछ ऐसा रह से जो सायद आपको नहीं पता होगे उमिद करते हैं कि इसका रह से जल्दी ही उड़ जाएगा अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक और शेर करें अगर आप हमारी चैनल पर नहीं हो तो इसे सबस्क्राइब करें और बेल आइकन को दावाना ना भूले